नमस्कार दोस्तों यूटेबे नोश 24 के एक और नीव वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों IPL तिन दिन बाद स्टार्ट हो जाएगा जो बचे हुए एक 30 मुकावले हैं मगर उससे पहले RCB की टीम ने एक प्रेक्टिस मुकावला खेला RCB की दो टीम में बनाई RCB A और RCB B जिसमें दोस्तों RCB A की ओर से खेलते हुए डिविलर्स ने कहरा मचा दिया मगर फिर भी डिविलर्स की टीम हार गई अगर आप भी RCB के बहुत बड़े फैन हो और आप भी चाहते हो कि RCB इस बार IPL का टाइटल जीते तो जिवी डियर्स को एक दिल से लाइक करिए चेनल को सस्क्राइब करिए बेल आकन दबाईए और लूटिफिकेशन पर क्लिक करना बोल को न भूलें मैं आपको जानकारी के लिए बता देता हूँ 19 सितंबर से IPL का आगाज हो जाएगा जिसके लिए सभी टीमों ने सभी खिलाडियों ने कमर कसली है RCB की टीम ने प्रैक्टिस मुकाबला खेला जिसमें दो टीम बनाई RCB A और RCB B सबसे पहले RCB A ने टो जीता बल्लेवाजी करने का फैसला कर लिया जिसमें RCB की ओर से खेलते हुए A.B. डिविलेश ने प्रैक्टिस मुकाबले में मातर 46 गैनों का आज सामना करते हुए साच चोके और दस गगन चुम्मी छक्के की मदद से 104 रन की नावात तुफानी पारी खिल डाली दोस्तो पहली 17 गैनों में तो डिविलेश ने मातर 17 रनी जड़े और उसके बाद दोस्तो डिविलेश ने देखते ही देखते 40 गैनों में 104 रन उड़ा दिये डिविलेश की टीम ने 4 विकेट खोकर 20 सोवर में 212 रन का पहार जयसाज को खड़ा कर दिया जिसमें गैन्द वाजों ने खूब रन लटाए और देखते देखते RCB की बी टीम ने महस्तीन विकेट खोने के बाद 20 सोवर में 216 रन रना ले और 213 रन के रच्चिका पीछा कर लिया दोस्तों कहीना कहीं है तो साफ है IPL से पहले के RCB की जो बल्लेवाज हैं वो अच्छी लेमे हैं मगर गैंद वाज RCB के खूब रन लुटा रहे हैं ये बात बोलको सच है फिलाल इस वीडियो में तनी इताथ अपता के लिए अपने ख्याद रखिये देखते रिए यूटेव इनोस 24